जग और ना याहे महातम में अवतार उजागर आन कियो तिन के दुख को टक दूर गए मतरा जिने अमरत नाब भी ओ जदोपाट मतरा जिने गुरु गरंद साहईब अंदर गुरु अरजन साहईब दी आमद बारे ए बियान किता ता उना दी रुछानी औडारी गुरु अरजन साहईब दी उस शक्षित दावरन कर रही सी जिसनो कलपाट जिने अपने अलाही नदर देना देखिया परफैसर हैंदर सिंग महभूग लिखते हन फिर शहीद पगंबरा दे बे नजीर सरदार आई उनाने मनुक नो उसने हिचल आसंदा राद सिया जो हर किसम दे बेहिस बुता नो तोड़ देंदा है जो कदे कदे संसकारां दी बेरंग पाल नो टा देंदा है जो महाँ पे आ मित्या हन पर फेर भी सब चिज्जा मित्या नहीं इस दसदा है कि उन्ना चिर ब्रह्म ग्यानी नो खून या नो नास कर देंद वाले लशकर भी नहीं मार सकदे जिन्ना चिर के उस दा देवी काम मुक नहीं जानदा गुरू साहिब जी ने पंजमे गुरू दे ताउर ते जद वासन ते ब्राजमान होए ताउना ने गुरूबानी दावचारन ते गुरूबानी शिरी गुरू गरंद साहिब जी दा नो गुरू दी पदवी देंद देसंदार विच बहुत बड़े कारज कीते साच निशान दिबान साच साच तान साच मान महत्ता अवचल राज हुआ सखनता इना लखजां विच कैसे साकार प्रामानीक अते अत नेडियो विखे द्रिश दी इन बेन मूर्त सावदे समने आजन दी है गुरु अरजन साच दे वेले इस साच नेचल आसन विच दिसन लगा जिदा पसार बदेही संसार तो लाएके दिस्ट मान मूर्त तक फैले हुआ सी साच दे नेचल आसन दी वड़ी निशानी हुकम दी नरलेप सुतंतर सिखरदा दिसना है सो गुरु साहब ने एक ऐसा अथा विगास सरजिया जिसनों किसे जितदी लोड नहीं सी क्योंकि कोई भी परचलत कलपना जरवाजी परतीती इस दे रुदबे तक नहीं पहुंच सकती इसे करके बहुत सारे दुनियादारा ने गुरु साहब बलनों चराए रा दा जित्ते अदे आत्मक वरोद करना जारी रखेया उत्ते वचारता रक वरोद भी करते रहें पर जो रा इस वगास तक नहीं आया ओ रा अदूरा है इसे करके उन्हानों मात खानी पई क्योंकि ओह रा अदूरे सन जिसता अर्मगरंथ ने कौमा दे अमल दी सुच्ची दास्तान विच अपने रोहानी जहर नहीं दखाए उता अर्मगरंथ पामे आत्पवित्तर होवे पर इस नेचला सन विच ओ परवेश नहीं कर सके था सो गुरू गरंथ साहिब जी दी सरजना ते सिखी दे परचार दा जो गुरू साहिब ने कार जरमबिया असल विच ओ ओ सुच्ची दास्तान सी जिस दे रोहानी जहर पूरी दुनिया ने एक कर्श में वांग देखे गुरू अरजन साहिब दा निच लासन उसनों अपने किसे हुकम नियां विच अपेद नहीं करेगा जो गुरू बानी दे के रितो बार रहके गल करेगा निरसन दे जही विगास विचे अचो शक्ती दा हड है जेड़ी सुर्ती दे बेजान अंशानों अकैरे ते सुच्च तनेस्टी तों ती बरतावल लेके जान दी है गुरू साहिब ने इस अपाँच अपाकीज की रही गुर्बानी दे शब्दान दी जो होंद साथे समने लें दी सुख्मनी साहिब दा उचारन कीता गुर्बानी दे होर बहुत सारी शब्द उचारन कीते सिखी दे परचार दियां वक वक थामाते जाके सिखी दा परचार कीता उना ने गुर्बानी ते गुरु गुरान साहिबनो उना वेदा पराना आते शास्त्रां सिमर्तियां तो अगले राद असेया उना ने बार बार वेदा शास्त्रां आते सिमर्तियां तो अगले राद दास पाई एहो नहीं उना ने गुरु नानक साहिब दे सच्चे आते नियारेपन दा ठोस सोहज भी द्रेड कराया गुरु अर्जन साहिव दिशास्ती अंदर निया सिदक कर्म अते एकरार दी चार तहें वाड़ी चुप एननी प्रबल साकारता ता अरंकार गई सी इनने कामवल ते सखी संथацион के उनने उनना दा सगल दिदार पा लिया जिना ने सगल दिदार पाउण दी र्डी की थी उनना लोग का मحसूस की था कि उनना मिलन तो पेना किन्न अकले संथ McD's होंद सी जड़ी ओ गुरू साहब दे ददारां तो बेना किनी नीमी सी ते कना अश्चर्ज सी उना मच गुरू साहब दी बेबलतानू पाउन दा एक बार गुर अर्जन साहिब दा एक सिख पाइक लियाना पहाडा दे रमनीक नजारियां दा मोया को मुदा को मौदा मंडी दी रियासत विज्जा निकलिया अगो जर्म हस्ट मी सी राजने ठाकर दे दर्शना मूरती पूजा आते बर्त रखन दा तंडू राफिरे होया सी पर पाइक लियाना जी ने इना पेपर रितानू ना मनने आते बुता अगे सी सनाच काया राजने खुन सखा के सिख दी लत कटन दा हुकम देता पर उसे बेले परे दर्वार विच राजा के सिन जाने पागलपन दे बुखार नर जलाद जलाद आख के कुकिया अते बेहोश होके मूँ पार फर शुते डगपिया पाइक लियाना जी दी महर होई राजा खिमा दे कर विचाया अते गरिबीतार के गुरु अरज़न साहब दे दरवार विच आप पहुंचा गुरु साहब दे प्रभु नदर ना रस्क होन दी जो पहली शर्त अपने सिख नों रखी है ओ है अपने आपनों पूरन ताउरते इस रस्कता दे हवाले करना तो Guru Sahib दी रस्कता या अकाल पुर्खधी रस्कता दे हवाले करके सिख है जो एक सच्चा सिख होन दा परमान हासर कर सकता है गुरू साहिब ने हर्मंदर साहिब दी नी रखन दा जो कारज कीता उस विछ सिखान देक केंदरी स्थान दियां पैगंबरी चल का नजर आ जान दियां एहो ही प्रभू नदर विछ स्थापत होन दा तीसरा अंदाज है के रस्क बरागी दिया चेंता दे ना मुकण वाले पैंडे गुरू साहिब ने इना इना पैंडियां नू एक केंदर विछ रखया जो केंदर शरी हरमंदर साहिब दे रोब विछ सकार होया मंडी दा राजा जदो गुरू अरजन साहिब दी हजूरी विछ पेश होया ता उसनों एक रात सुपना आया के ओ कसाईया दे किसे प्रभार दे मुकी दा बजुर्ग है पर गुरू साहिब ने अपनी अपरंपार शक्ती रहें उस मंडी दे राजे दियां जो परातन जीव संदियां एकतरा नाळ उदे विछ खाश腑 जाकर रोरें सानों गुरू साहिब ने गुर्बानी दे प्रिष दिशनार उसारिया कर दितीया görünara сор कार संस्कारiset संसरी पद्वियाँ सिर्व बाहर दे गुरू Casey ताल्यार मेही दे rightit सो ब्रत संसुप्त इतना दी मौलक तानू निश्काउंदा है मन्द वाड़े अर्प विहार दे छल लैंड वाड़े सारे प्रवावानू गुरु साहवदी गुरुबानी ते गुरु साहवदी अंदाज ओ मुक्त कर दें दें जीवन रुमक तो खाली बनावट पूरी तरह उतार देंदा है सो स दिख है एक सच्चा सिख देता औरते समने होदा है खाली बनावट दिखावा आते पेक जिस तरह सुखमनी साहब इच भी गुरु साहब ने आख्या है कि इना पे खा नाड़ जिंदकी दा बसर नहीं हो सगदा एक सची सुची ते समुची जिंदकी लई गुरुबानी दे यतन कर दे रहने हैं फिर शहीद पगंबरा दे बे नजीर सरदार ने पावन बीड़नों साजिया पावन बीड़ दी सूखम तसीर गुरु नानक अमल अंदर मौजूद सी जो के दसां पाशाईयां दी जीवन अतरादियां रमजा मिच प्रवाहत हो रही सी एस सूखम तसीर स शब्द अर्थ पिछे गुरु नानक अमल दे नरलेपता वाले सदा आतनों उजागर कीता सी ओह अरूप पेंडेयां दा एक शब्दा विच चलकारा पैरहा सी पागत बानी दे महान पवित्तर बीड़ विच समल्द कार्ण विच ए द्रिष्टी कौन जो साढ़े समने आ र हिस्सा जो गुरु गुरु नानक अमल दे समपूरन तांदा अंग बन गया है वेशक बहुत सारे होर्वी जह पागसां जना दी बानी दे विचार कीता गया पर जना दी बाने गुरु नानक साहब दे खालस अमल नार मेल नहीं सिखा दी उस खालस अमल तो विच्डी होई पागत बानी नो शिरी ग्रु ग्रंद सहे विच था नहीं दिते गई पागत बानी खालस कुद्रत दे उना संगेता दा संगीत है जड़े गुरु नानक सहे दी अकाल फते विच बेकसंदा तान रख दे हन जड़ पागत बानी दियां दैवी सुरां गुरु लेवनल जुट दियां हन ताहो निक्की तर्ज बलवान तर्ज दी शीर नी बन जान दी है ज़े पागत बानी पावन बीड तो बाहर हुन दी ता इस दी अलाही लजज़त विच खंडा होना सी पर गुरु साहिब ने पागत बानी नो शीर गुरु ग्रंद साहिब जथा देगे उस खंडता नो एक रूपता विच बतल दता उस पागत बानी नो गुरु आ दी बानी दे बराबर दा सतकार दता गया गुरु सहीव दी बानी दे नाल ही गुर्शिक ने जो दोना नो मत्था टेक देने ता पगत बानी नो भी ओओ न तमस्त खुन देने पावन बीर दा अधर्ष गुरु लिव दे नेचल असन दा वश्वाश करदा है तो पावन बीर ने गुरु सहीव दी उचारे हो शब्दा मिच पगता दी बानी विच एक नहचल असन दा वश्वाश पैदा करिया तो सिख्धा वश्वाश हमेशा ही गुरु सहीव दी गुरु बानी विच रहना है इसलिए दसम पावश ने जदो अपना स्रीर तेया गया उस तो पहला सिख्धा नो शब्द दे लट लाया क्योंके शब्द विच नहचल असन दा वश्वाश शी पर जदो गुरु गरंस सहीव नो गुरु दा रुतबा नसीब होया उदो है अंतम ना विच अंतम न्यादी ओडे दी इक रुखानी सोज पैदा होया तो गुरु साहब दा गुरु बानी ते उसना जुड़े हाया सुमुच्चा संकल्प रुखानीतनौ दी पाकेज कीते पवितरतनों और जागर करेंदा है ते गुरु साहब ने यह आक्या कि सिक्फने हमेशां तर्वासदी वेधना विच रहना है उसने कदी бой क्रोदत नहीं होना क्रोदत जीवन बारे गुरू सब कहें दे हन के अजहे जिसम जो क्रोदत हुं दे हन ओ परलो विच एक अबोल किसम दी परलो विच सड़के पसम हो जांदे हन गुरू अर्जन साहबने रसक हिर्दयां उते साचदा एना प्रबल नक्ष उक्रिया कि उना दी उच्ची सुर्थ नो वेद बानी दे रहस्तों अगे लागिया अते पुलाँ पुराणा दी कलपना तक नो चीर के अगे लंग गया चंतन दियां सारियां पजारता नो खोल गया अते थाँ थाँ अंतर आप सबंदा तो पार हो गया जदो पाट मत्रा हुरी फरमाओ दे हान अंतना पावत देव सुवै मुन इंदर महाशिव जोग करी फुन बेद बिरंच बिचार रहो हर जाब नशाड़ो एक परी गुरू अरजन साहिब ने गुरू लिव दे उपर कथथ किसे ऐसे ही उच्चे कमाल विच्चो हर मंदर साहिब नो साजिया सी खाल सा पांथ दी नहचल बिरती जो के इस दे सिदीवी अमल नो सोहजमाई शोत या खलाकी पवित्तरता देन वाली है इस सिदीवी मंदर दी याद विच वसी होई है जो गुरू साहिब ने सिख पंथनो सिख कौम नो जी सिख केंदर नर जोड़िया उदे विच रोहानियत दिया परवाज़ां ते रोहानियत दे रसक गुर्णने वो हर मंदर साहिब चौंचे लग देने इसे लए सिख दुनिया विच वाज़ दे सिख दा केंदर शिरी हरमंदर साह बन गया होया है क्योंके कोई भी सुख दुनिया दे किसे भी मुल्क विच वासदा है शेरी हरमंदर सहब दर्शन ददारां दे तांग ते ललक हमेशा उस दे जीवन विच बनी रहें दी है शेरी हरमंदर सहब दी सिर्जन दाहे क्रिश्मा इसी के शीरी हरमंदर सहब दी याद उस दे जीवन दे रहन दी जामन है समधे वरकें उते पंथदियां जित लशकराने जो मार के पेश कीते उना दी सिर्जन पेछे हरमंदर सहब दा अमिट सुपना पे आ है सो खालसा पंथने अपने समुच्चे अतिहास बिच जो कारनामे कीते हन जो जंगा लड़ीया जो अपने अखला क राहे जिता हासल किती है शहात तां देती है उन्हा दे केंदर बिच सिरी हरमंदर सहब दे सरजना ते ओस हरमंदर सहब दे दर्शना दे तांग पैई है सिक अतिहास दे सारे पसार गुरू लिवदा भगसाओ हन। पामे कुछ मनुखी तरजां तो बाहर हन। हरमंदर साहिब जिस अरूब कृश्मे विचुं आया उस अरूब कृश्मे विचुं सिक अतिहास जर्मे आ है। पांथदी सारी कार अरूब सिमरंदा दृस्टी मानने इस दे बारले चम्तकार अंतम हन। इंसान दे लहो खालस कुदरत दा खालस कुदरत बनके लश्किया है। सिख दे रा सिदीवी अकरार नर जुड़े हो हन। अतिहरमंदर साहिब उस सिदीवी अकरार दा पावन निशान है। एनूपम ते लाजवाल है। क्योंके उस गु अमली मसनद उत्ते पंच सो साल दे पंथक अमल दियां सुंदर लकीरां विशियां पाईया हन। हरमंदर साहिब दी नी रखन ली पीर मिया मीर जी लहोर तो आए। इत्ते सवाल उठ सकदा है के पीर हो रानू एमान क्यों मिलिया। इस दा जवाब एह है के पीर जी असलाम तवस्व दी सिखर सान। अते तवस्व एना पाक अते पवित्तर सी जिस अंदर महम्मद साहिव दियां हदीशां दिया खलाकी साध की पूरी तरह जजब होई पाई सी। पीर जी दे बाउते दियों कबर स्थाना अते बिया बाना विच गुजर दे सान। पर कदे कदे हो बागां विच भी चले जन दे सान। बिया बान अते कवरां असलमी तसीर विच हिंदू तप अस्थाना नाओ वक्री नोहार रख दिया हन। इसलाम दा रोहनी तजारबा उन्ना चीर बिया बान अर्थाद अकल विच रहेगा जिन्ना चरके मरीद दा एक रोम वी वर्चद पनान भी चड़या होया है सो साई मियामीर जी महम्मद सहीबल नो दर्साइश होई रादी ओ पांदी सन जिना ने इसलाम दी समुच्ची समुच्चता अते न्यारे पढ़नों अपने अंदर विगास लिया होया सी गुरु सहीब दी जिन्दगी कैसे अजीम बक्षश नो मूर्ती मान कर दी है उना दे करम दी सल्तनत अंदर जो आया उस दी महत्ता सिथानक अते वक्ती रूप इच नहीं लेनी चाहिए दी उना दा कोई भी पाक अंदाज चमत का रस दे अते इन नहीं सी लहाओर दे हाकम वजीर खान दे रोग दी तलखी सुखमनी साहव दे पाठ दी मिठी तोन विच गुआच गई जदो उस दी हविली दे कोड़ों फजर वेले कोई सिंग पाठ करदा लंगया एस सथान का क्रिशमा नहीं सी सगों गुरू लिवदे एक ऐसे सच दा समय विच हाजर होन दा परतक परमान सी जड़ा नरंतर ताउरते मौलक रूपनों साबत करदा रहा है वजीर खान दा रोग हटना असल विच उस दी रोग दे जिसम दा अपर संग एक होंद दे विचों निकल जाना सी गुरू अरजन सहवदा अजीम करम अद्रिष्ट फुरना वण के काल विच समा जान दा है पर इस अद्रिष्ट फुरने नो भी उना दे लिवदी नेचल आसंदा हिस्सा मनना चाहे दा है जलंदर दे हाकम सेद अजीम खां होरा डले पेंट विच गुरू अरजन सहवदा देदार कीता खुला वर्त दा लंगर तक के सेद अमान विच चाओ अमलिया अते गुरू जी नो कुछ जमीन पेट कीती जित्यों ना द्वाबे दे शैर करतार पर वसाया सत्गुरा लई जमीन दिये पेटा सेद अंदर उना दे दिदार लई जाग गया वैराग सी जिस दी खालस कुदरत अंदर गुरू जी ने करन कारन करीम दी रस्वंत तो नीन उटका दिता होया सी पाधशे अकबर अंदर तीसरी चौथी अते पंजमी पाधशाई दे लगातार देदार ने गुरू जजबे दियां चिरन जीव छोहां जगा दितियां से गुरू अरजन साहब दे बचन मन के शेहन शाह ने काल गरसे पंजाब दा मालिया माफ कर दिता सी अते अमर दे आकरी अदास पला मिच पावन बीड़ दे देदार भी कीते से पावन बीड़ दे होंद भी चाउन तो पहला अते हरमंदर सहब दे साकार होंद तो बिना गुरू अरजन सहब दे वरूदियां दे किसे भी वार ने कारगर नहीं सी होना फिर सिख्खां उते एक अदास रात आउनी है उस अदास रात तो पहला गुरू सहब जी नहिचला सनुते बराज मान हन समेदा दहल चार चफेरे सी पैपरी राहां उते खारे खू मिठे कर दे रहे अते ना मराद रोगां दे कष्ट दूर कर दे रहे गुरू साब लहार बिच पूरे अठ महिने मिया मियर दाराश को अते पीर मुला अनाइद शा कादरी अते काना वर के सुफे फकीरानों एद दे चानवांग दे रहे पर संसार दे ड़डियां दा जबर भी जारी रहा जदो गुरू अर्जन साहिब गुरू गदी उते शिशोबत होए तसके वीर पिर्थी चंद करोद अते खुंस दी मार विच आ गए उना दे अशारे उते सुल्वी खां राम दा सुफे चड़ाया पर द्रिया बैसा दे कनारे उते तनखा मंग दे पठान नौकर दी तेग दे गजब दा शिकार होगया पती जे दी माउत दी खबर पाके सुल्ही खां गजब विच गुरू जी वलताया पर प्रिथी चंद दे सौरे पेंड इट्टां दे पकदे आवे विच साड़ मोया पावन बीड विच इना उदास कट्रावा वल कुछ संकेत मिल दे हां सुल्ही अते सुल्वी तो पहला अकबर दे एक मंसद बाद बीरबल ने वरन आश्रमदिया प्रातन रीता नो तोड़ के लंगन वाड़े गुरू साहवदे रानों तक के इरखा काती सी अते सरहाद दे महमतों मुन्त पिच्छों गुरू जी नो सक्त सजा दिन दावा कीता पर मूर्ख बिपर पठाना ना लर्दा होया मारे आगया गुरू जी अपने अडूल विगास विच विचर दे रहे फिर सिखां उते एक उदास रात भी आ गई पर उस रात ये वी पर तक होया के होंद दे असंख मिथियां शिना विच सिख शिहीद निश्चे दा लहू पैदा कर दे हैं दैशत दे पारी खला अंदर लहू दी सबतो अनूपब नुहार नो यकीन नी बणाओ दे हैं अते मौत दे विच पर ये वारा विच्चों भी शम्शीर वांग चीर के निकल जान दे हैं अते अपने अखला की हुस्वन नो अपना अदर्श बणाओ दे हैं पर जहे कतना तो पहला असे गुरू साहब दे शेहिदी दे अतिहास दा संखेव वेरवा पेश करांगे चंदू नादा एक सरकारी यौदे दार गुरू जी दे नियारे रा नडखार खांदा सी उस दी इर्खा हंगता दी लाट बन के पढ़क उट्टी सी जदो उस दे पर जे ब्रह्मना ने आके उसनों सूचना दिती के उसने उस दी लड़की ले गुरू अर्जन साहब दे बेटे हर गोविंद नों वर्दे ताउरते चुन लिया है अबमान पर ये दिवान ने सडके आख्या चवारे दी इट गड़ी दी मोरी विच ना लायो गुरू जी नों खबर होई रिष्टा ना मजूर कर दिता गया अते सिटे बज़ों गुरू जी परती उस दी इर्खा होर बद गी तीसरे रा पंथक राजनार खुर्ण सखानवालियां तो ही शक्तियां दा दंब दिनों दिन उगड़न लगा जहांगीर तक तुकते बैठा उस दे पुतर खुसरों ने बाप दे खलाफ बगावद कीती दुखा दा मारिया गुरू जी कोड़ गोएंद वाल एक रात गुजार गया अते दुश्मनानों का अतकवार करन दा मौका मिल गया जहांगीर नो गुमरा कीता गया उसने गुसे भी चाके गुरू जी नो दो लख दा जरमना कीता अते गुरू ग्रेंट साहिब दी सुरनों परचलत असलामी दृस्टी को नंसा टालन दा हुकम जारी कर देता गुरू साहिब ने बापरी जलाल दे इस गुमरा होई रूप नो सिनाम ना कीता अते उस दे जालम फरमान नो ना मननिया जापदा है गुरू साहिब नो गरफतार करन तक बादशादे मन विच गुरू साजशिया वलनों शहजादा खुसरो दी मदद करन दा लगाया दोश पूरी तरह सिद नहीं सी होया उसने वरूदियां दे से चुगली नो के वड़ अपने मन दी उतली जही सता उतली परवान कीता हजूर दे गृफतारी दा हुकम देन समय भी वो अपने असली दोखी ते करूदी रूप इच नहीं सी उएक पतले जही शंके या ते कमजोर जही दुगदा दीन कारज कर रहा सी उस दे मान दी नखीद करिया विच किसे परकार दी तीपार दा नहीं सी किसे फैंसला को नतीजियोते ना पड़ी उस दी तिलक दी मान से का वास्ता दा फाइदा उठा के चंदू ने अपना सरकारी रसूख वर्त के गुरू जी नू अपनी हरासत विच ले लेया अपनी इर्खा नू ठंडी कर लई गुरू जी नू तसी ही दन दा रहा परोना नू नीवा मखावाण दे लई नालो नाल बादशाही शार्तां वी दरहां दा रहा अजे है वतीर दे दो कारण सन एकता गुरू जी दे रहानी जलाओ दे शान नू कटाके उस दे हस्द दी अगबुजदी सी ते दूजा जे गुरू जी बादशादियां शार्तां मन जान दे चंदू दे उच्चे सरकारी यह दे प्राप्त करन दी तरिशना पूरी उन दी स पर दोखी चंदू दे मनसूब एक काम वियाब ना हुए गुरू साहिब दी शहादत दे दिना दरान जो गुरू साहिब दे शर्तां लाइयां गईयां के एकता श्री गुरू गरंसा है विच इसलाम दी उपमा विच लिखिया जावे ते दूजा दो लाखर पे आजर माना दिखता जावे तो गुरू साहिब दसे गुरू सहवान जिस सिख सब्यता दी उसारी कर रहे सन उदे विच अदर्श एकलाख चरितर अते नैतकता सब तो बड़े गुर्ण सन इना गुर्णा तो बिना सिख काम दी उसारी दा कारज दूरा पे आसी सो जदो नैतकता चरितर आते उचे अदर्श दी ते एकलाक दी गल नौँन दी सि तो सिखाने अपने गुरू तो ही सब्य आता कार लें दे हालाँके दू लख फरपया देना गुरू दे सिखाने कोई वड़ी गल नहीं सि पर गुरू साहिब ने सिख क़ौनों जो संदेश देना सि के माडे तो बा कातना सो गुरू साहिब ने जिस जिस सब्धा थी जिस कौम दी ते जिस पंजाब दी उसारी करने सी जिस जिस शिहादत तो सिख्या लाए के मुड़के दसमें पाश जाते होना तो बाद गुरू दे सिख्खाने लंबियां जंगा लड़ने असन ओ जंगा दा अरदश शिर ग अखलाक दे उच्तानों कायम रख देयां गुरबानी दे दसाई मारगते चल देयां अपने चंदू वल्लों ते जहांगीर वल्लों पाए गए किसे भी लाल चगे अपना सिर ने चुकाया अपने एकलाक नाड़ अपनी नैत्कता नाड़ ते अदर्शा नाड़ समझा उता गया सो गुरू साहब दी शहादत सेख पांथ दे अतिहास विच एक नमी नमी तबदील ले देता उर्टे समने आई सी होन तक गुरू साहब ने पंजा गुरू साहब ने जो गुरबानी दे उचारन दे नाड़ नाड़ गुरबानी दे अखलाक की मौलक तानों सेख कौम गुरू साहब दे रोहानी जिंदगी दे अंग बनाया सी उदे विच एक गल्सपस्ट सी के जो तलवारां दा पेड़ पविच होना है उदे लई एहो जे सिक त्यार कीते जान जेड़े किसे वेले भी अपने अखलाक तो नीमे ना होन जे तलवार उना दे हत्वे चावे त जालम दी पक्या लई हो बे सो जालम दा खात्मा दे मजलूम दी रखी दा जो एहद गुरू साहब ने सानू पगवना सी उपहले पांच गुरू साहब ने अपने परचार दे पसार दे सो द्रिटता नार सानू काइम करवाया ते जदों फिर शिरी गुरू हरगो बिन तलवार दे मोठी नो हत पाया ताहो तलवार फिर किसे मजलूम दे उते जल्म कर लग नहीं उठी उस तो बाद मी सिखपन्त ने जिनने लंबे समय तक भी तलवारा दारा फड़या वो किसे मजलूम दे जल्म कर लग नहीं उठ oyun 않 तो गुरू साहब ने गरूอर्जन देव पाई मती दास जी पाई द्याला जी पाई सती दास जी पाई तारू सिंग जी छोटे सहभ जादे वड़े सहभ जादे पापा बंदा सिंग जी बहादर सोजना महान शहादतां दा जो संकल्प है इस संकल्पा इस शहादतां तां ही सिरे चड़ सकी हैं के पंचंपा साथ शहभ श्रभूर। अर्जन देव जी जिना ने सिख पंथले हरमंदर सहभ दी ने रखी हरमंदर सहभ दी और सारी करवाई तांके बेबल होई सिख एक केंदर दे-ता हुरते जुड़े रहे हरमंदर सहभ सिख कौम दा केंदर बन के उबर आई। गुर्बानी नो अकठा की ता ते गुरु गुर्ण सहयव दी बीड़ उजागर की ता गया, उननो ज़े गुरु सहuyव दी बीड़ संपूरन हो गई ता गुरु सहयव आप थले जालाउन लगे, ता शिर्गु गुरु गुर्ण सहयव जिनो उचियाज़ाइशन ते बिराज दाइश बने हैं तो इना कारण ही फिर तीजा कर्म उना दा जो जो शहादत बाड़ा सी हरमंदर साहब दी रचना शेगरू ग्रंस साहब दी रचना ते अंतनु फिर शहादत वेले जिस अडूलता नारत अखलाकी उचता नार गुरू साहब ने शहादत देती ओ आउन वारिय सिख पीडियां ले एक चैनल मना रहे देता उरते समने आई इसे करके ही महान सिख शहादता जो अज तक भी जारी हैं इसे करके संपूरन हो रहे हैं के गुरू साहब दी अखलाकी उच्चता दे अंश अजभी सिख कौम दी रगां विच्चन ते अजभी सिख कौम उना संग करके एक मेक करके गुरू साहब दे संदेश दे अंसार ही अपना जीवन बतीत कर रहे हैं आओ आज जदो असी साहब शिर गुरू अरजन देव जीदा शीहती दिन मना रहे हैं ताहे प्रण करिए के एक ताह गुरू साहब वल्लों उचारी गई बानी नर जुडिए हर हर्मंदर साहब दे लगातार दर्षन करिये, हर्मंदर साहब दे दर्षना दी तांग साड़े मन विचो ना टुड़े ते तीज्या अपने अखलाक नो इन्हा बिचा सुच्चा करिये के जह सरकारी जबर दे इंता भी हो जावे, ताम भी उस्स्धे संवन ए ऐकलाक नार सम जा उताना करिए ए तिन गोण ही गुरु साहब ने जो साधी जिंदगी दे एम हन वो साधनू बक्षिश कीती हन तेसे अमीद कर दे हैं कि गुरु साहब जा शेहिदी दिवस मनाओ दे होयां पूरी सिख कौम हरमंदर साहब दर्शना दे तरप अपने मान वीच रखेगी गु अपने अखलाक दे उच्चतानों हमेशा काइम रखेगी वाहिगुरु जी का खाल्चा वाहिगुरु जी की फते